आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी आईक्यू पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे चाइना के Biosecurity Law की। तो देखेंगे Biosecurity Law, बायो से आप समझ ही गए होंगे ये क्या है। UPSC और आईबी की हमने Test Series लॉन्च कर दी, तो आप इसको स्टडी आईक्यू की वेबसाइट और ऐप से अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया, अगर आप मुझसे वन टू वन इंटरेक्ट करना चाहते हैं तो मुझे यहाँ पे फॉलो करें, मैं अपडेट्स डालूंगा जब मैं ट्रैवल करूंगा। तो चाइना का जो Biosecurity Law है वो 15 अप्रैल 2021 में फोर्स में आएगा। चाइना का ये नेशनल सिक्योरिटी एजुकेशन डे भी होता है। ऑब्जेक्टिव क्या है? Conduct of biotechnology research and development activities in China, regulations on the conduct of biotech research and development activities in China. अब आप सोच रहे हो कि सर आप इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है इसको छिपा रहे हो? बताता हूं। एक्चुअली ये जो लॉ लॉ जो है वो हाईएस्ट बॉडी से, स्टैंडिंग कमिटी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है भाई, भारत में भी स्टैंडिंग कमिटीज है। नेशनल पीपल्स कांग्रेस, देखिए अभी चाइना में पचासी हजार केस है, पचासी हजार, हजार के करीब कंफर्म्ड केस है। अक्टूबर के बाद से चाइना में एक भी केस नहीं आया। हम चाइना पे बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकते, डेटा बहुत जबरदस्त तरीके से वो छुपाते हैं। केस आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, कैसे कंट्रोल किया, चाइना बिल्कुल एकदम शांति से काम करता है। शांति मतलब किसी को कानो कान खबर नहीं होने देता है। अब ये जो लॉ है इससे बड़ा डाउट क्रिएट हो रहा है। वैसे तो देखिए ये आर्टिफिशियली तो नहीं बना है, ये तो साइंटिस्ट ने बोला, क्योंकि वो जेनेटिक इंजीनियरिंग से पता लग जाता है कि आर्टिफिशियल है कि नहीं है। लेकिन यहां पे इस Biosecurity Law में लैब एनिमल्स जो हैं ये मार्केट को एंटर नहीं कर सकते। अब आपको पता ही है कि जो कोविड है वो वुहान से ही आया, भले ही इसको कोविड नाइनटीन नाम दिया गया, लेकिन ये तो चाइनीज वायरस है। और उसके बाद चाइना ने जो बदतमीजियां की है पूरी दुनिया भर में, इंक्लूडिंग भारत के साथ, एक तो इसने पूरी दुनिया को वायरस दिया जिससे पूरी दुनिया परेशान हो गई, इकोनॉमिक एक्टिविटीज थम गई, हमको कितना ज्यादा असर पड़ा। दूसरा सीना जोरी, एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी है ना, अवसर में बदलेंगे, ये आपदा है जो अवसर में बदलेंगे। तो यहां पे शी जिनपिंग जो है वो बड़ा एग्रेसिवली काम कर रहे थे। तो एक तो तुमने इतना बड़ा काम किया, मतलब एक इतनी बड़ी गलती की, ऊपर से तुम बात भी नहीं मान रहे, मान रहे हो। और बिलीव मानिए, जब भी मुझे, जब मैं बहुत ज्यादा केसेस देखता था ना, मुझे सबसे ज्यादा गुस्सा है ना यही शी जिनपिंग पे आती थी कि कर क्या रहा है। तो इस Biosecurity Law में ये चाइना से आया और हमने कोविड नाइनटीन नाम दिया, देना तो वैसे चाइनीज वायरस, लेकिन उधर आपको पता ही है जो इथियोपिया के कौन है, डब्ल्यू एच ओ है कि नहीं, तो उन्होंने क्या बोला, नहीं नहीं इसको तो हम कोविड नाइनटीन, बड़ा उनका क्रिटिसिज्म भी हुआ था, उनकी बायोग्राफी भी रिव्यू की है मैंने, कौन है चलिए मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो बायोसिक्योरिटी लैब एनिमल्स जो हैं ये मार्केट को एंटर कर ही नहीं सकते। अब वही चीज है कि ये जो लॉ है।
It is intended to intended to prevent the possibility of spread of infections through these animals और cover up to a bio disaster. ऐसा तो नहीं कहीं ये लैब में बनाया हो, है कि नहीं? ऐसे लैब एनिमल पता चला, ये देखिए ये लॉ में कह रहा है कि लॉ में यही लिखा है, Biosecurity Law है कि लैब एनिमल जो है वो मार्केट में नहीं बेचे जा सकते। ऐसा तो नहीं कि लैब एनिमल्स को मार्केट में बेचा गया हो और फिर वहां से वायरस आ गया हो, है कि नहीं? और प्रोविजंस क्या है दोस्त? जितने भी इंफेक्शियस डिजीज हैं, ठीक है, उनको कर्ब करने के लिए, सडन आउटब्रेक्स हैं, ठीक है, उनको भी कर्ब करने के लिए कोई भी एनिमल्स को आ, मतलब बाहर नहीं भेजा जाएगा, ठीक है, मार्केट में नहीं सेल किया जाएगा। साथ ही साथ जो बायोसिक्योरिटी रिस्क होती है, देखिए बायो वेपन्स तो पूरी दुनिया में बैन है, कन्वेंशनल वेपन्स, ठीक है, वो किसी हद तक अलाउड है, लेकिन न्यूक्लियर वेपन्स हो गए, मतलब केमिकल वेपन्स हो गए और आपके बायो वेपन्स हो गए, वो बैन है। बहुत खतरनाक हो जाएगा ना कि कल को मिसाइल में एक वायरस आपने रख दिया और उसको एक देश पे छोड़ दिया, तो वो बैन है। बायोसिक्योरिटी रिस्क प्रिवेंशन भी है, जिसमें रिस्क वार्निंग और अर्ली, मतलब रिस्क मॉनिटरिंग और अर्ली वार्निंग भी आ जाता है। यानी कि अगर जरा सा भी लगता है कि कोई आउटब्रेक हो सकता है या ऐसी खबर आई तो तुरंत ही वार्न कर दो। अब लॉ की थोड़ी हम अच्छे से बात कर लेते हैं। देखिए इसमें आर्टिकल्स है, ढेर सारे आर्टिकल्स है। शी जिनपिंग ने बोल ही दिया था कि Biosecurity Law को हम नेशनल सिक्योरिटी में इंक्लूड करेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों biosecurity risk prevention and control system जो मैं आपको अभी बता चुका हूं, आर्टिकल्स है ये आर्टिकल 63 तक बड़े इंपॉर्टेंट, सारे आर्टिकल्स तो हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स मैं आपको बता दे रहा हूं। सेकंड पार्ट जो है वो prevention and control of major new infectious diseases, ठीक है। अब इसमें दोस्तों क्या है, इसमें भी आर्टिकल 29, 31 बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें चाइना जो है वो इंटरनेशनल कोऑपरेशन नेटवर्क बनाएगा, इंडिविजुअल्स होंगे और इसमें इंस्टीट्यूशंस बनाए जाएंगे जो लगातार मॉनिटर कर सके। थर्ड जो है, थर्ड पार्ट जो है यहां का सुपरविजन ऑफ बायोटेक रिसर्च, दोस्तों ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। बायोटेक रिसर्च इस तरीके की रिसर्च करवाई जाएंगी जो सेफ हो। अगर कोई रिसर्च हो रही है किसी भी तरीके के रिसर्च से इंसान को खतरा है या लैब से पैंडेमिक या एपिडेमिक या कोई भी वायरस फैल सकता है, उसको कंडक्ट ही नहीं करवाएंगे। हालांकि चाइना बोल रहा है कितना सच्चाई है इसमें, ये दुनिया को दिखाने के लिए है, नहीं पता। अब दोस्तों अगर रिस्क की बात करें तो यहां पे स्टेट जो है इसमें तीन रिस्क कैटेगरीज है। सबसे पहले तो हाई रिस्क आता है, फिर आपका मीडियम रिस्क आता है, फिर लो रिस्क आता है। ये आर्टिकल 36 में लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये तीन रिस्क आपकी कैटेगरीज है। अब अगर हाई रिस्क और मीडियम रिस्क एक्टिविटीज की बात करें तो जितनी भी लीगल इनकॉर्पोरेटेड कॉर्पोरेशंस हैं वही इसको कर सकती है, मतलब जो चाइना के अंदर आती हैं, जो लीगली बाउंड है, जिनके पास प्रॉपर रिसोर्सेस हैं। बाकी लो रिस्क की बात करें तो लो रिस्क अप्रूव हो सकता है आसानी से, तो ये आर्टिकल 38 में आता है। फिर उसके बाद जो क्लिनिकल रिसर्च है नई बायोमेडिकल टेक्नोलॉजी की, it should be subjected to ethical review, ये अच्छी बात है।
कि जो भी क्लिनिकल रिसर्च है उसका एथिकल रिव्यू होगा कि क्या ये सही है, क्या किसी को खतरा तो नहीं है, ये सारी चीजें। फिर उसके बाद चौथा पॉइंट ये है कि सुपरविजन ऑफ पैथोजेनिक, पैथोजेनिक और माइक्रो ऑर्गेनिज्म लेबोरेटरी। चाइनीज सरकार जो है वो unified biosecurity standard for pathogenic micro organism और लेबोरेटरीज ये फॉर्मुलेट करेगी, ठीक है। ऐसी लैब बनाएगी जहां पे इसको फॉर्मुलेट किया जाता हो। इतना खतरनाक वायरस, अगेन ये सब कुछ घूम फिर के वहीं आ जाता है कि ऐसे एक्सपेरिमेंट करो जो किसी के लिए खतरा पैदा ना करे, या ये एपिडेमिक्स या पैंडेमिक्स जो है मतलब वायरस के थ्रू ही फैलेंगे तो ये वायरस जाए ना बाजार में, ठीक है। तो इसमें अगर बात करें आर्टिकल 42 में ये लिखा है, फिर आर्टिकल 43 में ये लिखा है कि classified management of pathogenic micro organism, classify करो कौन से सेफ है, क्योंकि देखिए वायरस पर रिसर्च करना बड़ा इंपॉर्टेंट भी है, वरना बीमारियों को आप ठीक कैसे करेंगे। तो क्लासिफाई करो कौन खतरनाक है कौन सेफ है, और उसके बाद फिर रिसर्च जो है वो कंडक्ट करो। पांचवा पार्ट है administration of human genetic and biological resources. अब दोस्तों इसमें चाइना के पास ये पूरी सॉवरेनिटी है, चाइना एकदम फ्री है, जो भी उसके जेनेटिक रिसोर्सेज और बायोलॉजिकल रिसोर्सेज है उसकी अथॉरिटी चाइना के ही पास है। जो भी कलेक्शन, प्रिजर्वेशन और इंटरनेशनल रिसर्च हो रही है या export of human, uh, important human genetic resources हो रहा है, that shall be subjected to the approval of government. ये आर्टिकल 56 में लिखा है। यानी कि कोई भी ह्यूमन जेनेटिक है, ह्यूमन रिसोर्सेज है, जब तक चाइनीज सरकार उसको अप्रूव नहीं करेगी उसको आप बाहर नहीं भेज सकते, उस पर आप रिसर्च नहीं करवा सकते। और फाइनली दोस्तों इसमें आ जाता है prevention of biological weapons and terrorism. अभी मैंने आपको बताया कि बायोलॉजिकल वेपन्स और, अ, मतलब बायोलॉजिकल वेपन्स बैन्ड हैं, ठीक है। बड़ा खतरनाक हो जाएगा कि आप वायरस को एक मिसाइल में रख दो और किसी दूसरे देश पे छोड़ दे, तो वो बैन है, इंटरनेशनल कम्युनिटी में उसको बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया जाता। तो मैन्युफैक्चर या डेवलप आप नहीं कर सकते, और अगर आपने किया आर्टिकल 61 के तहत तो आपको सजा मिलेगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे। तो बेसिकली चाइना क्या कर रहा है, चाइना ये कर रहा है कि इस लॉ के तहत किसी भी वायरस को बाहर ना जाने जाए और एथिकल तरीके से चला जाए। अभी इसमें कितनी सच्चाई है, ये क्या वाकई में इंप्लीमेंट होगा दुनिया को दिखाने के लिए, तो हमको नहीं पता। ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है दोस्तों, 12,700 सब्सक्राइबर, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। पीडीएफ यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, फॉलो करिए, कुछ नहीं पढ़ते रहिए, इधर से सिद्धांत अग्निहोत्री। साइन।